नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अवी शेख है, हम अप्रभात एक्जाम के करंट अफ्येशों के 241 एपिसोड में आप सबी का स्वागत करता हूँ नमबर एक, प्रधान मंत्री मोदी और बोरिस चॉंसन के बीच वर्चल शिखर बैटा का आयोजन प्रधान मंत्री मोदी और ब्रिटेन के प्रधान मंत्री बोरिस चॉंसन के बीच वर्चल शिखर बैटा का आयोजन किया गया इस शिखर बैटा के एक बड़ी उपलब्दी है, दोनों देशों के बीच व्यापार साज़ेदारी बढ़ाने की घोशना होना वर्च 2019-20 में दोनों देशों के बीच दो तरफा व्यापार 15 अरब 40 करों डॉलर का था ब्रिटेन के यूरोपिय संग से अलग होने के पाथ से दोनों देशों के लिए शांदार नए अफसर उपलब्द हुए हैं इन अफसरों और चमताओं का पूरा लाब उठाने के लिए दोनों देशों के बीच FTA के लिए वारता शुरू करने की घोशना की गई है इसका लक्ष 2030 तक आपसे व्यापार को दो गुना से अधिक बढ़ाना है सरकार ने मैई 2021 में होने वाली जेए की मुखे परिक्षा COVID-19 महामारी को देखते हुए स्थखित कर दी है परिक्षा इस महिने के अंध में होनी थी अपरेल सत्र पहले से ही स्थखित कर दिया गया था शिक्षा मंत्री रमेश पोकरियाल ने एक ट्वीट में कहा की COVID की वर्तमान स्थिती और छातरों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यह निड़नाई लिया गया है उन्होंने छातरों से आग्रह किया कि वे आगे की जानकारी के लिए NTA की आधिकारिक वेबसाइट देखते रहे क्रिकेट खिलाडियों की बीच कोर्णा के संक्रमन को देखते हुए इस समय जारी IPL क्रिकेट प्रतियोगिता को स्थागित करने का फैसला लिया गया है या फैसला IPL की कारेकारी परिशत और भारतिक रिकेट कंट्रोल बोर्ट की अबाद बैठक में सर्व समत्ती से लिया गया देश में कोविट की दूसरी लहर के बाद IPL प्रतियोगिता के आयोजन को लेकर काफी अलोशना हो रही थी अमेरिका में कैलिफोर्निया के रिकिस्तान में सबसे बड़ी सौर उर्जा परियोजना को मनजूरी दी गई है इससे 90,000 घरों को बिजली मिलेगी पचपन करो डॉलर की यह सौर उर्जा परियोजना 2000 एकड की भूमी पर फैली होगी राष्टपती जो बाइडन ने जलवायू परिवर्तन का मुकाबला करने और रोजगार स्रेजन के उद्देश से सार्वजनिक भूमी नवी करने उर्जा परियोजना लगाने की घोशना की है दोस्तो अब समय आगया है आज के सवाल का आपके options हैं 10 जनवरी, 15 माई, 1 माई या 12 आगस्त आप अपने जवाब हमें नीचे दे comment section में बताए हम इस पर कल की वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तो कल की वीडियो में हमने आपसे पूछा था की हाल ही में किस देश से 8.5 मिलियन वैक्सिन की खेप भारत आई है दोस्तो इसका सही उत्तर है option C, Roos आप में सुनको बदाई जिने सही जवाब मिले दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आज की वीडियो का PDF आपको नीचे description box में मिल जाएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू करे और अन्त में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद और इन questions को पढ़ने से आप पर इक शकले हो जाएंगे 100% ready आज ही खरीदे Amazon Flipkart या नजदीकी bookstore से और पाएं सफल का